जैसे जैसे दिन बीतता जा रहा है आपके हृदय की धड़कन थोड़ी बढ़ती जा रही होगी। चलिए उसको थोड़ा कम कर देते हैं। पहला मॉडल पेपर अपलोड किए थे बायोलॉजी का एक से छः चैप्टर तक, बाकी सात से बारह चैप्टर का ये दूसरा मॉडल पेपर आज है। अगर आप ये दोनों मॉडल पेपर तैयार कर ले रहे हैं तो एग्जाम में आपको अच्छे खासे नंबर यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। यूपी बोर्ड में आप किसी भी ज़िले से हों, यहाँ से बायोलॉजी में क्वेश्चन यहीं से बनेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग यहाँ एक बात याद रखिएगा, जो जो क्वेश्चन आया हुआ है सबको तैयार कर लेना है। पहला क्वेश्चन ऑप्शनल रहता है, चार ठो एक एक नंबर का। देखिए सही विकल्प चुनिए और इसमें पहला क्वेश्चन कहा है, ऊर्जा का पिरामिड सदैव होता है, सीधा उल्टा तिरछा क्षैतिज। अगला है साल्मोनेला टाइफी किसका रोग जनक है। अगला क्वेश्चन है पारिस्थितिक तंत्र में निरंतर आवश्यकता होती है, जल का, वायु का, ऊर्जा का, किसी का भी नहीं। कौन पौधे के जड़ों के साथ सहजीवी संबंध बनाता है। तो यहाँ जो जो टॉपिक आपको मिले हैं, जैसे देखिए सहजीवी आया है ना, तो सहजीविता क्या होती है तैयार कर लेना है। माइकोराइजा, लाइकेन ये तैयार कर लेना है। इधर साल्मोनेला टाइफी और इसमें एसके रिश्ता यानी एस्केरियासिस, टाइफाइड, हाथी पांव। एक और रोग याद कर लीजिएगा <clears throat> पेचिश। बाकी मलेरिया तो पिछले वाले वीडियो में ही बता दिए थे। दूसरा क्वेश्चन एक एक नंबर का रहेगा, छोटा छोटा क्वेश्चन। यहाँ है अवशेषी अंग क्या होता है, उदाहरण से ही समझाइए। क्राई प्रोटीन क्या होता है, पारजीनी जंतु क्या होता है। मानव कल्याण में दो सूक्ष्म जीव के नाम लिखिए और उनसे प्राप्त उत्पाद का नाम लिखिए। क्लोनिंग संवाहक यानी क्लोनिंग वेक्टर ये बताना है। अगला क्वेश्चन दो दो नंबर का है और इसमें प्रतिरक्षी का चित्र, प्रकार और उसका कार्य बताना है। अच्छा, जो शॉर्ट में जैसे मान लीजिए देखिए ये कितने नंबर का है, दो, तो एकदम शॉर्ट में लिखना है, एक आखो काम और प्रकार में सब लिख देना है, बस प्रकार का नाम, उसके बारे में नहीं। जैव उर्वरक कैसे मृदा की उर्वरता को बढ़ा देता है। जीएमओ जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, आनुवंशिक रूपांतरित जीव, इसका लाभ और हानि पूछा है। संकटग्रस्त जाति किसे कहते हैं, उदाहरण भी देना है। इसके बाद आपका आ जाता है अगला क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए बायोपायरेसी और पेटेंट क्या होता है, दो नंबर वाले क्वेश्चन खत्म। अब आपको तीन नंबर वाले क्वेश्चन मिलेंगे। तो यहाँ जितने क्वेश्चन है सब तीन तीन नंबर के। पारिस्थितिक तंत्र के घटक यानी जो जैविक और अजैविक घटक होते हैं, ये सब आपको उनके बारे में लिखना है। और आप लोग याद करिए, याद रखिएगा, इस तरह का कोई क्वेश्चन आए तो इसमें जो फ्लो चार्ट होता है उस फ्लो चार्ट को पहले ही बना दीजिएगा, उसके बाद वर्णन कीजिएगा। अच्छा, इन सब का आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो एक नंबर, यहाँ एक नंबर लिख दे रहे हैं।
अट्ठासी तिरपन छप्पन अट्ठावन बहत्तर। ठीक, इसका पीडीएफ चाहिए तो इस नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिएगा, या बायोलॉजी के पूरे चैप्टर में से किसी भी चैप्टर का पीडीएफ चाहिए तो यहाँ पर हाय हेलो पीडीएफ दीजिए, ऐसा वैसा कुछ मैसेज करके भेज दीजिएगा, मिल जाएगा आपको। अगला क्वेश्चन है, जैव प्रौद्योगिकी का स्वास्थ्य और कृषि के क्षेत्र में उपयोग लिखिए। बोर्ड एग्जाम में आपका कृषि के क्षेत्र में अलग उपयोग, स्वास्थ्य के क्षेत्र में अलग से उपयोग पूछ सकता है। और अगला, वाहित मल उपचार या फिर बायोगैस संयंत्र, इन सब पर टिप्पणी कीजिए। इसके बाद है पीसीआर यानी पॉलीमरेज चैन रिएक्शन या जेल तथा जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है, इसके बारे में आपको बताना है। प्रतिरक्षा क्या होता है, सहज और उपार्जित प्रतिरक्षा का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। इसके अलावा समष्टि के गुण और उनके मध्य होने वाली पारस्परिक क्रियाएं, ये सब आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनुवंशिक इंजीनियरिंग तथा डीएनए पुनर्योगज तकनीक आरडीटी रिकॉम्बिनेंट डीएनए तकनीक या टेक्नोलॉजी कह लीजिए। और अगला है, निम्न के मध्य अंतर लिखिए, समष्टि और समुदाय, सक्रिय प्रतिरक्षा, निष्क्रिय प्रतिरक्षा, खाद्य जाल, खाद्य श्रृंखला। अगला है, निम्न का संक्षेप में वर्णन कीजिए। प्राकृतिक वरण, यानी आप लोग इसको प्राकृतिक चयन के नाम से भी सुने होंगे, नेचुरल सिलेक्शन रूल, वही यहाँ बताना है, नेचुरल सिलेक्शन। प्रतिबंधन enzyme, endonuclease, restriction endonuclease enzyme, उसी के बारे में आपको बताना है। सहोपकारिता और परजीविता, पोषक स्तर क्या होता है, इनमें ऊर्जा प्रवाह लिखते हुए पारिस्थितिक पिरामिड को समझाइए। और कहा गया है कि जैव विविधता क्या होता है और इसके संरक्षण की विधियाँ, तो जो नेशनल पार्क, बायोस्फीयर रिजर्व, वन्य जीव अभ्यारण्य, ये सब है, इन सब के बारे में आपको फ्लो चार्ट बनाते हुए अच्छे से वर्णन कर देना है। अच्छा, यहाँ जो क्वेश्चन ना आ रहा हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक में कुछ क्वेश्चन के आंसर का वीडियो दे दिया गया है, आप लोग वहाँ से तैयार कर लीजिए। अभी कुछ लाइट की प्रॉब्लम है, जैसे ही वो ठीक हो जाती है लाइट, अभी नेट की प्रॉब्लम है, जैसे ही वो ठीक हो जाती है लाइव क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएंगी। चलिए देखिए, <laughs> पूरे बायोलॉजी में किसी चैप्टर का या फिर दोनों मॉडल पेपर का अगर पीडीएफ चाहिए तो यहाँ आप कांटेक्ट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सात, आठ और नौ, ये पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन रहते हैं। तो क्वेश्चन सात में कहा गया है न्यूक्लियोसोम और बायोरिएक्टर पर टिप्पणी कीजिए। आपको ये दोनों नहीं करना है तो अथवा में आपके लिए ऑप्शन है रेड डाटा बुक या घरेलू और औद्योगिक उत्पाद में सूक्ष्म उत्पादन में सूक्ष्म जीव।
आठवां क्वेश्चन, पारिस्थितिक पिरामिड क्या है? संख्या, भार और ऊर्जा के पिरामिड का चित्र बनाइए। नहीं ये आपको करना है तो अथवा में देखिए आपको क्या क्या किया कहा गया है। हार्डी विनबर्ग का नियम, लय कोपेरान, स्पर्धा, तप्त स्थल यानी हॉट स्पॉट, इन सब का संक्षेप में वर्णन करना है और सबका इधर करेंगे तो ये अकेले और इधर करेंगे तो ये सब करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, ये कह रहा है कि निम्न में से किसी एक का विस्तार से एकदम वर्णन कीजिए, किताब लिख दीजिए एक पर। बायोटेक्नोलॉजी यानी जैव प्रौद्योगिकी, डीएनए पैकेजिंग, जैविक प्रतिजैविक यानी एंटीबायोटिक, वही पेनिसिलिन वाला अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, टीकाकरण वैक्सीनेशन, मधुमक्खी में संलग्नता तथा जीन विनिमय यानी क्रॉसिंग ओवर। अगला है <clears throat> जैव विविधता के प्रमुख स्तर तथा इसके महत्व व हानि, यानी जैव विविधता का क्या महत्व है और उसके क्या हानि है, साथ में उसके प्रमुख स्तर भी लिखने हैं। अथवा में आपको दिया गया है नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, बीटी फसल, बीटी फसल यानी वही बीटी क्रॉप्स, बीटी कपास, बीटी टमाटर, बीटी बैगन, आलू, भाटा, यही सब जो आते हैं ये सब। जैव उर्वरक बायो फर्टिलाइजर, इसका वर्णन करना है संक्षेप में, ज़्यादा बड़वार नहीं। अगला एसके रिश्ता, हाथी पांव और पेचिस, इन सब के बारे में पढ़ लीजिएगा। और मलेरिया तो पिछले वीडियो में ही बता दिया गया था। तो देखिए टोटल दो मॉडल पेपर बनाए गए हैं, एक पहला वाला, दूसरा दूसरा वाला, दोनों आपको तैयार कर लेना है, अभी पर्याप्त समय है। तो अब आपको करना क्या है, जैसे हिंदी का पेपर अब नज़दीक है तो हिंदी पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, साथ में जब भाई खाली मिले तो अगला पेपर बायोलॉजी है उसको भी साथ में पढ़ते रहिए। तो जब बायोलॉजी हिंदी देकर आ जाइए तो बायोलॉजी पढ़िए, उसके बाद जो अगला है वो साथ साथ में पढ़ते रहिए। बाकी इन सब क्वेश्चन में अगर किसी पर आपको दिक्कत आ रहा है कमेंट करके बताइए, इन सब पर वीडियो बना दिया जाएगा। और जैसे नेट वाली प्रॉब्लम सही हो जाती है तो आपकी लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, तब तक रिकॉर्डेड से ही काम चला लीजिए। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।